करें दिके गाइज इस्तर से और गशा सकते हैं अब जा घृणत रहा है अब इसको मैं कुछ गानिस करूंगे ड्राइ फूट से आपको जो ड्राइ फूट पसंद है आप उस्से कर ले मैं से बदाम से करने वाली हूँ हेलो गाईच आप मेरे पसकुछ ब्रेड बचे हुई है तो इनसे मैं आपको एक रेस्पी बताती हूँ बिजर्ट है जो कि कभी कभी ब्रेड बच जाती है तो मैं बना लेती हूँ वो है शाही ब्रेड कस्टर्ड तो किस्टर्ड के लिया मैं एक ग्लास दूद्ध इसमें से थोड़ा सा दूद्ध मैं इसमें डाल दूंगी और इसमें एक बड़ा चम्मच एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर डालके पहले से मिक्स करना है मुझे बाकी के दूद को मैं गरम कर रहे हूं और उसमें जिस स्पून से मैंने कस्टर्ड लिया था इसी स्पून से इसमें मैंने दो चम्मत चली भी आड़ कर दी है अब जब वाइल होने लेगा तो इसमें पाव यह कस्टर्ड का गूल डाल दूंगी सबसे पहले ब्रेड लेना है उसकी किनारे हटा लेने है फिर उसको ऐसे चकोड़ चकोड़ टुकड़ों मैंने ब्रेड के पीसे इसको का इसाट लीए यह मैंने चार ब्रेड पीश ल्ये ते चार स्लाइस से इतने सारे स्लाइस हो गाया है अब इनको हम देशी घी में शैलो फ्राइब करेंगे और इनको गोल्डन ब्राउन करना है कलर इसका अब पस्टेडिस में डाल दिया है मैंने गाइज इसको कंटिनियूर्स चलाना है हमें जब तक यह थोड़ा गाढ़ा ना हो जाया है कि तस्टेड़ गाढ़ा हो गया है गैस बंद कर देंगे इसे इतना गाढ़ा में रखना है अब इसे गैस बंद कर देंगे और मैंने लिए हैं चार इलाइची इनको मैं चिलका हटा के अच्छी तरह से कूटके से मिक्स कर दूंगे आप इलाइची पौडर भी डाल सकते हैं मेरे पास नहीं है तो मैं फ्रेस इलाइची डाल रहे हूं अब इसारे पीस में ले लिए अलग प्लेट में और एक नॉन इस्टिक पैन डाल चड़ा दिया मैंने जिसके मैं डालूंगे एक चम्मज घी अच्छी तरह से पिखलने देंगे इसके बाद हम अपने सारे पीसेज को सीमें चलो फ्राइब करेंगे ये ब्रेट के अच्छी तरह पैन गरम हो जाए अब इसमें एक एक करके रख देंगे कि अगर अगर घी खतम हो गया है अब मैंने बहुत थोड़ा डाला है यह वाले तो हो जाएंगे अगली बार में आपको घी कम लेगे तो आप एक्स्ट्राइड कर लीजिए विकिनको गोल्डन करना है मैं तो मैं अब इससे पलट देती हूं कि मैं हाथ से पलट दे रहे हूं कि इसका ऐसा कलर होगा गाई सब को मैं पलट लेती हूं कि मैंने सब कर लिए गोल्डन ब्राउन मैंने बहुत कम घी में किया है आप बहुत जादा गोल्डन चाहते तो थोड़ा घी जादा डालेंगे तो और अच्छे सिख जाएंगे अब अब इसकी ओपर हम करेंगे तो हमारा कि कस्टर प्रोस्ट तेयार हो जाएगा शाही कि इस तरह से सारा गिरा देंगे इसे ठंडा भी खा सकते हैं और गरम भी खा सकते हैं अलबादर गिरा दिया है बहुत ही दिखने में सुंदर लग रहा है अब इसको मैं कुछ गार्निस करूंगी ड्राइफूट से आपको जो ड्राइफूट पसंद है आप उससे कर लें मैं इसे बदाम से करने वाली हूँ कि अधाइज हमारा शाही कस्टड टोस्ट रेडी है इसे मैं बदाम से गार्णिश कर रहे हूँ अधिया अधिया अब मैं से थोड़ा ठंडा करके खाऊंगी ठंडा और भी टेस्टी लगता है जिने गरम कस्ट्राट पसंद हो गरम भी खा सकते हैं आएज मैं से टेस्ट कराती हूँ इंजल से देखती हूं यह कैसा बना हुआ है दिखने में तो बहुत अच्छा है खाने में देखती हूं कैसे इस आए चलो एंजल चपके बताओ कि अच्छा है कि आप भी रेश्पी जरूर ट्राइब कीजिए घर में जब 4-5 ब्रेट बच जाती है तो उससे कुछ क्या बनाए उस तरह से मैंने आपको सिखाई यह रेश्पी मेरे पास बची हुई व्रेट थी उससे मैंने भी बनाया है आप भी से ट्राइब कीजिए सि तो आप इसे ट्राइब कीजिए व्लॉग को देखते रहे लाइक करते रहे चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया गाइस कर लें प्लीज और मेरे ब्लॉग देखते रहें लाइक करते रहें ना दा गाइस थैंक्स एवरिवन कीप वाचिंग